नमस्कार दोस्तों, India ab bolega न्यूज़ चैनल में आप सभी का स्वागत है। गोरखपुर के सांसद रविकिशन ने सोमवार को आरोप लगाया कि पिछली सरकारों ने लोगों को उनके क्रांतिकारों एवं नायकों के बारे में कभी नहीं बताया। उसके बजाय उन्होंने अकबर एवं बाबर के बारे में पढ़ाया। उन्होंने कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का सपना हमारे नायकों एवं क्रांतिकारियों की कहानियां तथा इतिहास की पुस्तकों से हटाए गए पन्नों को पुनर्स्थापित करना है। उन्होंने यहां तीन दिवसीय काशी फिल्मोत्सव की शुरुआत के मौके पर कहा है कि पिछली सरकारों ने हमारे साथ अन्याय किया। उन्होंने हमें हमारे नायकों एवं क्रांतिकारियों के बारे में कभी नहीं बताया। उन्होंने हमारे नायकों को गायब कर दिया है। उन्होंने हमें बाबर अकबर के बारे में बताया, हमें सच्चाई से दूर रखा गया। उत्तर प्रदेश के पर्यटन एवं सांस्कृतिक एवं धर्म विषय मंत्री नीलकंठ तिवारी ने कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने देश के समक्ष मौजूद चार पांच समस्याओं पर पूर्ण विराम दिया ताकि उसे राम राज्य की ओर ले जाया जा सके। तिवारी के अनुसार ये मुद्दे तीन तलाक, अनुच्छेद 370, अयोध्या विवाद तथा पाकिस्तान से आए शरणार्थियों को नागरिकता प्रदान करने से जुड़े प्रावधान की कमी थे। उन्होंने कहा कि प्रधानमंत्री मोदी ने अयोध्या विवाद को खत्म कर दिया जो 500 सालों से चला आ रहा था। उन्होंने अनुच्छेद 370 खत्म कर दिया जिसकी वजह से अपनी ही जमीन के मालिक कश्मीरी पंडित बेघर हो गए थे। भारत में बड़ी संख्या में महिलाएं तीन तलाक प्रथा का दंश झेल रही थी। तिवारी ने कहा कि प्रधानमंत्री ने उस समस्या को खत्म कर दिया जो आज़ादी के वक्त शुरू हुई। जो व्यक्ति वंदे मातरम का नारा लगाता था उसे पाकिस्तान जिंदाबाद कहने के लिए बाध्य किया गया। उसके पास तीन विकल्प थे, या तो इस्लाम कबूल करो, अपनी जान से हाथ धो लो या देश से चले जाओ। जब अपनी मातृभूमि पर आता था उसे नागरिकता नहीं मिलती थी।
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन की घंटी जरूर दबाइएगा।